नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि तर्बिस्किन 250 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. तर्बिस्किन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए? और तर्बिस्किन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे कि तर्बिस्किन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए? तर्बिस्किन एक ब्रैंड नेम है तरबिस्किन टाबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजीशन तरबिनाफाइन 250 Mg होता है तरबिस्किन टाबलेट एक अंति फंदल दवा है तरबिस्किन टाबलेट का उप्योगत वचा पर या नाखुनों में फंदल इंफेक्षन होने पर किया जाता है वचा पर फंदल इंफेक्शन होने पर वचा पर रैड या सफेद रंग के धब्बे होना, वचा पर खुजली व जलन होना, वचा पर रैशेस होना, वचा पर दाध होना, वचा का पप्री बन कर उतरना, वचा में जखम होना और वचा का कुछ हिस्सा सफेद व नर्म होना Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में तर्बिस्किन टैबलेट की वज़़े से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में तर्बिस्किन टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे सिर्दर्ध होना, दस्त होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, लिवर में सूजन होना, मुह का स्वाद खराब होना, उल्पी आने का मन होना, पेट दर्ध होना और पेट से गैस निकलना आधी साइड इफेक्स तर्बिस्किन टैबलेट की वज मिन्देड होता है तर्बिस्किन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर टर्बिस्किन 250 Mg टैबलेट को दिन में एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। तर्बिस्किन टैबलेट को डॉक्तर 6 सब्ता से लेकर 12 सब्ता तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। तर्बिस्किन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको तर्बिस्किन टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की तर्बिस्किन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। तर्बिस्किन टैबलेट को लंबे समय तक लेने से, यानि लगातार एक साल या उससे अधिक समय तक लेने से, मुह का स्वाद और शरीर की सूंगने की क्षमता स्थाई रूप से डैमेज हो सकती है. यदि किसी व्यक्ति को तर्बिस्किन टैबलेट को लेते समय मूंग का स्वाद और शरीर की सूंगने की क्षमता ज्यादा प्रभावित होती है, तो ऐसे व्यक्तियों को तर्बिस्किन टैबलेट को डॉक्टर से सला लेकर तुरंत ही बंद कर देना चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को लिवर की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि तर्बिस्किन टैबलेट लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंबीर बना सकती है. अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि टर्बिस्किन टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं. इसलिए ज्यादातर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को तर्बिस्किन टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को टर्बिस्किन टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका टर्बिस्किन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं